So hello and welcome back to my channel again. आज का topic रहेगा कि हम अपने PRESENTATION पे यानी POWERPOINT PRESENTATION पे किस तरह हम PASSWORD अप्लाई करते हैं। अगर हमें अपने PRESENTATION को सिक्योर करना है कि कोई हमारे डाटा चुरा ना ले, तो हम कैसे उसको हम सिक्योर करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले I would like to request, जिसने SUBSCRIBE नहीं किया प्लीज़ SUBSCRIBE कर लें चैनल को, and please do like and please comment what is whatever the favourite part of your video was. So let's start the video. तो जैसे कि आप सामने देख सकते हैं, आपके सामने एक पहले से एक POWERPOINT PRESENTATION बना हुआ था जिसमें कई सारे स्लाइड्स हैं। यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड पे दिख रहा होगा स्लाइड मास्टर व्यू में, यहाँ पे कई सारे डिफरेंट स्लाइड्स हैं। आ, तो इस पे हमें PASSWORD अप्लाई करना है ताकि हमारा जो डॉक्यूमेंट है जो हमने यहाँ बनाए रखा है इसे कोई दूसरा चुरा ना ले, यानी कि दूसरा कोई सब, आ, कोई हमारे एब्सेंस में कोई इसे ओपन ना कर ले। ठीक है, तो हम इसको कैसे PASSWORD अप्लाई करेंगे? तो PASSWORD अप्लाई करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये ऊपर टॉप में आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, लेफ्ट हैंड साइड पे सबसे टॉप पे आपको एक विंडोज़ का ऑप्शन दिखेगा, तो we have to click there. जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे हमें यहाँ पे एक और ऑप्शन दिखेगा प्रिपेयर का। प्रिपेयर के ऑप्शन में ऊपर से तीसरा नंबर एक, दो और ये तीन, यहाँ पे लिखा है एनक्रिप्ट डॉक्यूमेंट, यानी हम एनक्रिप्ट का मतलब होता है PASSWORD अप्लाई करना और डिक्रिप्ट का मतलब होता है PASSWORD को डिकोड करना, यानी PASSWORD हटा देना। तो इसमें लिखा है एनक्रिप्ट, तो हम इस पर क्लिक करेंगे एनक्रिप्ट पे। जैसे एनक्रिप्ट पे क्लिक करेंगे, ये आपके यहाँ दिख रहा होगा, यहाँ पे ऑप्शन आ गया एंटर योर PASSWORD का। तो यहाँ पे हम सिंपल से हम PASSWORD डाल दे रहे हैं फ़िलहाल वन टू थ्री फोर फाइव डाल दिया गया एक बार PASSWORD। फिर जैसे हम ओके पे क्लिक करेंगे दूसरा ऑप्शन आया री एंटर योर PASSWORD। ठीक है, तो री एंटर वापस से वही करना है वन टू थ्री फोर फाइव और यहाँ पे हम ओके पे क्लिक कर देंगे। अब आपका जो PASSWORD था सक्सेसफुली इस पर्टिकुलर PRESENTATION पे अप्लाई हो चुका है। So in this way we are going to apply PASSWORD on our POWERPOINT PRESENTATION. अब तो ये हो गया अप्लाई करने का। अब हम देखते हैं अगर दोबारा जब हम इसको रीओपन करते हैं तो क्या हमसे ये PASSWORD मांगता है। So let's check that. So as you can see here, ये हमारा POWERPOINT PRESENTATION रहा जिस पे हमने PASSWORD अप्लाई किया था। इस पर डबल क्लिक करके ओपन करते हैं, ये आ गया हमारा यहाँ पे एक मैसेज ब्लिंक हो रहा है, enter PASSWORD to open file chapter two dot P P T X. P P T X is the extension file name of POWERPOINT PRESENTATION. तो हम यहाँ पे PASSWORD डालेंगे one two three four five and will click enter और वी प्रेस ऑन ओके।
ये हमारा PRESENTATION आ गया हमारे सामने। तो बिना PASSWORD के PRESENTATION ओपन नहीं हो सकता। So in this way we are going to apply the password on our presentation. So I hope you have understood this topic. So thank you so much for being with me and supporting me.